नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों इस समय हमारे चैनल पर एक्टर्स के कंपैरिजन की एक सीरीज चल रही है जिसको आप सभी ने काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया है, इसलिए आज हम लेकर आ चुके हैं एक ऐसा ही वीडियो जहां पर हम इंडिया के दो बिगेस्ट मास हीरोज़ की बात करेंगे। एक हैं सलमान खान और दूसरे हैं अजीत कुमार। आज हम कुछ मेजर फैक्टर्स के आधार पर इनके कैरियर को कंपेयर करेंगे, मगर उससे पहले हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारी कंपेरिजन सीरीज को चेकआउट नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। इसकी लिंक आपको ऊपर आई बटन पर दी गई है। साथ ही साथ डिस्क्लेमर ये है कि इस वीडियो को सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए बनाया गया है। यहाँ पर हमारी कोई भी इंटेंशन नहीं है कि हम किसी स्टार की तारीफ करें या फिर किसी भी स्टार को डाउनग्रेड करें। हमारे कुछ पैरामीटर्स हैं और उसी के बेसिस पर हम सिर्फ बात करेंगे। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के साथ बने रहें। सलमान खान और अजीत कुमार डेफिनेटली जब हम दोनों स्टार्स को देखते हैं तो लुक वाइज एक काइंड ऑफ सिमिलरिटी ज़रूर देखने को मिलती है। ऑब्वियसली सलमान खान Thala Ajith Kumar से सीनियर हैं। इन्होंने 1988 की फिल्म बीबी हो तो ऐसी से सपोर्टिंग एक्टर के तौर पर अपना डेब्यू किया। एक फुल फ्लेज्ड हीरो के तौर पर इन्होंने 1989 की फिल्म मैंने प्यार किया से डेब्यू किया। महज एक करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 28 करोड़ की कमाई करी और इस फिल्म को ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर की वर्डिक्ट मिली। इस फिल्म ने सलमान खान को एक स्टार स्टेटस दिया। वहीं बात करें अजीत कुमार की तो इन्होंने 1993 की फिल्म अमरावती से अपना डेब्यू किया। फिल्म के गानों के दम पर इस फिल्म को डिसेंट सी सक्सेस मिली, लेकिन जिस समय ये फिल्म अपने पोस्ट प्रोडक्शन में थी उसी दौरान अजीत कुमार का एक मेजर एक्सीडेंट हो गया, जिसके चलते अजीत कुमार लंबे समय तक बेड रेस्ट पर थे और वहीं इस फिल्म में इनकी आवाज़ को डब किया था चियान विक्रम ने। हालांकि फिल्म तो बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल रही, लेकिन उस समय किसी भी मेकर्स ने एक बेड रेस्ट पर पड़े एक्टर के ऊपर दांव खेलना सही नहीं समझा। इसके बाद अजीत कुमार को फिर से एक शुरू से स्टार्ट करना पड़ा। दोस्तों इत्तेफाक यही है कि इन दोनों स्टार्स ने फिल्मों में अपनी पारी की शुरुआत रोमांटिक हीरो के तौर पर करी, लेकिन आगे चलकर इनकी इमेज एक एक्शन हीरो की बन गई। बात करें अजीत कुमार की तो इनके कैरियर की टर्निंग आउट फिल्म थी धीना। यही वो फिल्म थी जिसने अजीत कुमार को थला का टाइटल दिया। दोस्तों धीना अपने समय तक की अजीत कुमार के कैरियर की बिगेस्ट ब्लॉकबस्टर थी। इस फिल्म ने अजीत कुमार की इमेज एक एक्शन हीरो के तौर पर स्ट्रॉन्ग करी, साथ ही साथ इसी फिल्म से अजीत कुमार को एक सुपरस्टार स्टेटस मिल गया। फिर इसके बाद अजीत कुमार ने पीछे मुड़कर कभी भी नहीं देखा। वहीं बात करें सलमान खान की तो दोस्तों सलमान खान और सूरज बड़जात्या का कैमियो सलमान खान को 90s के बिगेस्ट स्टार्स की लिस्ट में लाकर आ चुका था। मैंने प्यार किया ने सलमान खान को एक स्टार स्टेटस दिया, वहीं हम आपके हैं कौन के बाद सलमान खान को एक सुपरस्टार स्टेटस मिल चुका था। हालांकि साल 2009 वाला फेस इनके कैरियर का गोल्डन फेस कहलाएगा, जहां पर इन्होंने वांटेड, दबंग और बॉडीगार्ड जैसी बिगेस्ट हिट दी और इंडस्ट्री के बिगेस्ट सुपरस्टार कहलाने लगे। और इसके बाद इन्होंने ऑलमोस्ट एक दशक तक अनबीटेबल रूल किया।
दोस्तों अजीत कुमार के कैरियर की बिगेस्ट ब्लॉकबस्टर फिल्म है साल 2023 की थुनिवु। दोस्तों इस फिल्म ने 250 करोड़ प्लस की कमाई करी, जो कि अजीत कुमार के कैरियर की सबसे बड़ी ग्रॉसर है। वहीं बात करें सलमान खान की तो इनके कैरियर की सबसे बड़ी फिल्म है बजरंगी भाईजान। इस फिल्म को 75 से 90 करोड़ के बीच में बनाया गया और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 970 करोड़ की कमाई करी, जो कि मिस्टर खान के कैरियर की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर है। जब बात बिगेस्ट ब्लॉकबस्टर फिल्म की हो ही गई तो बिगेस्ट डिजास्टर फिल्म की भी होनी चाहिए। दोस्तों अजीत कुमार के कैरियर का अब तक का सबसे बड़ा फेलियर है विवेगम। रिलीज के समय इस फिल्म का जबरदस्त हाइप था। इवन वीरम और वेदलम के बाद डायरेक्टर शिवा के साथ इनका ये थर्ड कोलेब्रेशन था। प्लस इस फिल्म का टाइटल भी वी से था, इसी के चलते इस फिल्म से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें थीं। मगर जब फिल्म रिलीज हुई तो बुरी तरह से पिटी और अजीत कुमार के कैरियर की एक फेलियर के तौर पर देखी गई। वहीं सलमान खान के कैरियर की बात करें तो इनके कैरियर की बिगेस्ट फेलियर है राधे। ये फिल्म कोविड फेज में रिलीज हुई। बॉक्स ऑफिस नंबर के मामले में ये फिल्म तो फेल हुई ही, वहीं क्रिटिकली भी इस फिल्म को काफ़ी लताड़ा गया। बीते एक दो दशकों में सलमान खान ने इतनी घटिया फिल्म फिलहाल तो नहीं दी है, इसलिए बिगेस्ट डिजास्टर का क्रेडिट तो सलमान खान को ही मिलना चाहिए। दोस्तों दोनों स्टार्स ने नंबर ऑफ फिल्मों में काम किया, जहां अजीत कुमार ने अब तक 61 फिल्मों में एज अ लीड हीरो काम किया, जिसमें इनकी 27 फिल्में ऐसी थीं जो बॉक्स ऑफिस पर या तो फ्लॉप थीं या तो उन फिल्मों को बिलो एवरेज की वर्डिक्ट मिली है। IMDb पोर्टल के अकॉर्डिंग अजीत कुमार ने टोटल 34 ऐसी फिल्में दी जो कि कमर्शियली सक्सेसफुल रही। इस हिसाब से इनका सक्सेस रेशियो बनता है 55%। वहीं बात करें सलमान खान की तो इन्होंने वैसे तो कई और फिल्मों में काम किया, लेकिन लीडिंग हीरो के तौर पर इनकी फिल्मों की संख्या है 84। इसमें से 24 ऐसी फिल्में थीं जो कि बॉक्स ऑफिस पर या तो फ्लॉप रही या तो इन फिल्मों को बिलो एवरेज की वर्डिक्ट दी गई। यानी कि इस तरह सलमान खान के कैरियर में टोटल 50 फिल्में ऐसी हैं जो कि कमर्शियली सक्सेसफुल हैं। इस तरह सलमान खान का सक्सेस रेशियो बनता है 59%। एक ट्रिविया ये भी है कि अजीत कुमार की ब्लॉकबस्टर फिल्म वीरम के रीमेक में सलमान खान ने काम किया और ये फिल्म थी किसी का भाई किसी का जान। वहीं रिपोर्ट्स ऐसी भी निकल कर आ रही हैं कि अजीत कुमार की मूवी यन्नई अरिंदाल के रीमेक में सलमान खान काम कर सकते हैं। Ajith Kumar and Salman Khan no doubt India के बहुत ही फेमस एक्टर हैं, लेकिन जब बात पैन इंडिया अपील की आती है तो कहीं ना कहीं हमें ये देखने को मिलता है कि दोनों स्टार्स की फिल्में अपोजिट बेल्ट में कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाती। सलमान खान की लास्ट रिलीज साउथ बेल्ट में नहीं चली, वहीं अजीत कुमार की लास्ट रिलीजेस हिंदी बेल्ट में भी कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाई। हालांकि फिर भी in terms of popularity Salman Khan pan India पर एक बहुत बड़े फेस हैं। इन्हें इंस्टाग्राम पर 68.9 मिलियन, वहीं एक्स पर 45 मिलियन लोग फॉलो करते हैं। On the other hand Thala Ajith Kumar social media platform पर है ही नहीं।
ग्लोबल मार्केट पर नज़र डालें तो दोनों स्टार्स की फिल्में ओवरसीज से ठीक ठाक सपोर्ट पाती हैं। Thala Ajith Kumar की फिल्में ओवरसीज के सपोर्ट से बड़े फिगर निकाल कर देती आई हैं। इनकी नंबर ऑफ फिल्मों ने ओवरसीज मार्केट में 50 करोड़ प्लस का बिजनेस किया है। वहीं on the other hand Salman Khan की बात करें तो सलमान खान भी ओवरसीज मार्केट में एक बड़े प्लेयर हैं। सलमान खान की कई सारी फिल्में हैं जिन्होंने ओवरसीज मार्केट में 100 करोड़, 150 करोड़ और इवन 200 करोड़ प्लस का भी बिजनेस किया है, बशर्ते फिल्म अच्छी होनी चाहिए। दोस्तों कंटिन्यूअस सक्सेस की बात करें तो साल 2011 की मनकथा के बाद सिर्फ बिल्ला टू को अगर छोड़ दें तो अजीत कुमार की बैक टू बैक 11 फिल्में ऐसी थीं जिन्होंने 100 करोड़ प्लस का बिजनेस किया। इन्हीं में से 5 फिल्में ऐसी भी थीं जिन्होंने 150 करोड़ प्लस का आंकड़ा टच किया। वहीं 4 फिल्में ऐसी थीं जिन्होंने 200 करोड़ प्लस का बिजनेस किया। अजीत सर के कैरियर ग्राफ में हमें एक फिनोमिनल ग्रोथ देखने को मिलता है। वहीं विवेकम को अगर छोड़ दें तो अजीत कुमार की सारी की सारी फिल्में कमर्शियली सक्सेसफुल रही हैं। वहीं बात करें सलमान खान की तो डेफिनेटली सलमान खान की फिल्में भी बड़े नंबर डिलीवर करती हैं, लेकिन राधे और किसी का भाई किसी का जान जैसी फिल्में इनके सक्सेस के स्ट्रीक को तोड़ने का काम करती हैं। दोस्तों ये दोनों स्टार बीते तीन दशकों से फिल्मों में एक्टिव हैं। इस बीच इन्होंने कितनी ऐसी फिल्में दी जो कि हाईएस्ट ग्रॉसर कहलाई, ये भी किसी स्टार के स्टारडम को जानने का एक अच्छा तरीका हो सकता है। बात करें अजीत कुमार की तो इनके कैरियर में मात्र एक फिल्म ऐसी है जो साल की हाईएस्ट ग्रॉसर कहलाई, ये फिल्म थी साल दो हज़ार एक की धीना। वहीं बात करें सलमान खान की तो इनकी टोटल आठ फिल्में ऐसी हैं जो हाईएस्ट ग्रॉसर कहलाई। इसमें 1989 की मैंने प्यार किया, 1991 की साजन, 1994 की हम आपके हैं कौन, 1999 की हम साथ साथ हैं, 2005 की नो एंट्री, 2011 की बॉडीगार्ड, 2012 की एक था टाइगर और 2015 की बजरंगी भाईजान ऐसी फिल्में हैं जो कि साल की हाईएस्ट ग्रॉसर रहीं। अवार्ड्स और नॉमिनेशन की बात करें तो अजीत कुमार को टोटल 61 नॉमिनेशन मिले, जिसमें इन्होंने 31 अवार्ड जीते। इसमें इनको तीन सिनेमा अवार्ड, तीन फिल्मफेयर साउथ अवार्ड, तीन तमिलनाडु स्टेट अवार्ड और चार विजय अवार्ड दिए गए। हम बात करें सलमान खान की तो इन्हें टोटल 78 नॉमिनेशन मिले, जिसमें ये 74 में विनर रहे। इसमें इनको दो नेशनल अवार्ड, दो फिल्मफेयर अवार्ड, तीन स्क्रीन अवार्ड, दो आईफा अवार्ड और पाँच जी सिने अवार्ड मिला। खैर वीडियो के कंक्लूजन पर पहुंचने से पहले हमें एक बात ध्यान रखनी होगी कि यहाँ पर बॉलीवुड के एक स्टार का कंपैरिजन एक ऐसे स्टार से हो रहा है जिसकी फिल्में मेजरली एक इंडस्ट्री या फिर एक स्टेट तक ही सीमित हैं, इसलिए ये अनफेयर तो होगा, लेकिन हमारे पैरामीटर के हिसाब से जो है यही है। खैर ये रहा आज का हमारा स्पेशल वीडियो। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर लिखें। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किन एक्टर्स के बीच ऐसा ही comparison video देखना चाहते हो ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।